Good Morning everyone. तो कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप घर पे होंगे और सुरक्षित होंगे। जैसा कि आपको पता है, डेली सुबह सात बजे current affairs की क्लास होती है, जिसमें मैं आपको नेशनल और इंटरनेशनल सभी महत्वपूर्ण प्रश्न करवाता हूं, जो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है। ये सभी प्रश्न आपके एग्जाम में एज it is देखने को जरूर मिलेंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो subscribe कर ले चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें, लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिलने के लिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। आज का पहला प्रश्न है आपका क्वेश्चन ऑफ द डे, जो कल मैंने आपको होमवर्क के तौर पे दिया था। कौन सा राज्य इंदिरा रसोई योजना शुरू करेगा? Which state will start Indira Rasoi Yojana? आपका राइट आंसर होगा Rajasthan. Option number A right answer है। कल आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर दिया था, आप भी दिया कीजिए। फुल डिटेल में बता दें आपको, राजस्थान सरकार जल्द ही गरीबों के लिए इंदिरा रसोई योजना शुरू करेगी ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि राज्य में कोई भूखा न सोए। इस योजना के तहत रियायती दरों पर शुद्ध और पौष्टिक भोजन जरूरतमंदों को दिन में दो बार प्रदान किया जाएगा और इस योजना पर राज्य सरकार हर साल 100 करोड़ रुपए खर्च करेगी और इस योजना के सफल कार्यान्वयन के लिए स्थानीय गैर सरकारी संगठनों को भी शामिल किया जाएगा। आशा करते हैं आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। राजस्थान राज्य के बारे में फुल डिटेल में बात करें, जो कि इसको राज्य का दर्जा मिला था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। कैपिटल है जयपुर, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 33, गवर्नर हैं Kalraj Mishra ji, chief minister Ashok Gehlot, members of the legislative assembly 200, Lok Sabha seats 25 और राज्यसभा सीट्स 10 है। आप इसको ध्यान रखिएगा, अगर आप स्टेट एग्जाम देंगे उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, अडानी पावर 135 मिलियन डॉलर में ओडिशा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन में एईएस कॉरपोरेशन की कितने प्रतिशत इक्विटी हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगा? जो कि ये उनचास परसेंट इक्विटी हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगा। Option number D right answer है। फुल डिटेल में बता दें, अडानी पावर 135 मिलियन डॉलर में ओडिशा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन में एईएस कॉरपोरेशन की उनचास परसेंट इक्विटी हिस्सेदारी का अधिग्रहण करेगा। अडानी पावर लिमिटेड एपीएल ने एईएस कॉरपोरेशन के सहयोगियों से ओडिशा पावर जनरेशन कॉरपोरेशन में ओपीजीसी में हिस्सेदारी हासिल करने के लिए एक निश्चित समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ओपीजीसी झारखंड के झारसुगोड़ा जिले के बनहरपल्ली में 1740 मेगावाट का थर्मल पावर प्लांट संचालित करता है। आपको सभी चीज़ समझ में आ गई होंगी। उड़ीसा राज्य के बारे में फुल डिटेल में बात करते हैं, जो कि इसको राज्य का दर्जा मिला था 1 अप्रैल 1936 को और 1 अप्रैल को हम लोग उत्कल दिवस के रूप में मनाते हैं। आप इसको ध्यान रखिएगा, एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। कैपिटल है भुवनेश्वर, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 30, गवर्नर है Ganeshi Lal ji, chief minister Naveen Patnaik ji हैं और members of the legislative assembly एक लोकसभा सीट्स 21 और राज्यसभा सीट्स 10 है। आप इसको ध्यान रखिएगा, अगर आप स्टेट एग्जाम देंगे उसके लिए भी महत्वपूर्ण है। दोस्तों मैं डेली आपको current affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके को भी कवर करता हूं ताकि आपको कहीं और से कुछ एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत ना हो। आपके इस क्लास से सभी चीज़ें कवर हो जाएं और अपने आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए आप काफ़ी अच्छे तरीके से प्रिपेयर हो जाएं। अगला प्रश्न है, मास्टर कार्ड निम्नलिखित में से कौन सी फिनटेक कंपनी को लगभग एक बिलियन डॉलर में खरीद रहा है? जो कि ये खरीद रहा है फिनिसिटी को। Option number B right answer होगा। आपको बता दें, मास्टर कार्ड लगभग एक बिलियन डॉलर मूल्य के लेन देन में एक और फिनटेक फिनिसिटी खरीद रहा है। फिनिसिटी के अधिग्रहण से इसके ओपन बैंकिंग प्लेटफॉर्म को मजबूती मिलेगी, जिससे उपभोक्ताओं को अपने वित्तीय डेटा पर अधिक नियंत्रण मिलेगा और ओपन बैंकिंग फिनटेक ऐप्स को उपभोक्ता की मौजूदा वित्तीय और बैंकिंग क्रेडेंशियल्स का उपयोग करके सेवाएं प्रदान करने की भी अनुमति देता है। आपको सभी चीज़ समझ में आ गई होंगी। दोस्तों आप इस क्लास को लास्ट तक देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को जरूर मिलेगा और अपने आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी अच्छे तरीके से आप प्रिपेयर भी हो सकेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन माली को 500 मेगावाट सौर ऊर्जा पार्क विकसित करने में मदद करेगा? जो कि ये कर रहा है NTPC limited. Option number B right answer होगा। फुल डिटेल में बता दें आपको, एनटीपीसी को माली द्वारा परियोजना प्रबंधन परामर्श अनुबंध से सम्मानित किया गया है, जो टोगो के बाद ऐसा करने वाला दूसरा देश है। 500 मेगावाट सौर ऊर्जा पार्क की क्षमता में से 450 मेगावाट माली के राष्ट्रीय विद्युत ग्रिड से जुड़ा होगा और एनटीपीसी के पास भारत की 370 गीगावाट की स्थापित विद्युत उत्पादन क्षमता का लगभग पांचवा हिस्सा है। आशा करते हैं आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। माली की राजधानी है बमाको, मुद्रा है पश्चिम अफ्रीकी सीएफए फ्रैंक, जो आकि आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, आप इसको ध्यान रखिएगा। राष्ट्रपति हैं इब्राहिम बाउकर के और राष्ट्रीय खेल है फुटबॉल। दोस्तों मैं इतना डिटेल में इसलिए बात करता हूं ताकि इस क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी न्यूज़ हैं आप कवर कर लें और अपने आने वाले एग्जाम में कहीं से भी क्वेश्चंस बने आप अच्छे तरीके से सभी क्वेश्चंस को कर सकें। अगला प्रश्न है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने I N space के गठन की घोषणा की। I N in space में पी क्या है? जो कि पी है promotion. Option number B right answer होगा। इन स्पेस में पी है आपका प्रमोशन। फुल डिटेल में बता दें आपको, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र Indian National Space Promotion and Authorisation Centre in space के गठन की घोषणा की है। यह ग्रहों की खोज मिशन सहित अंतरिक्ष गतिविधियों में निजी उद्योगों की भागीदारी को बढ़ावा देगा। इन स्पेस निजी कंपनियों को भारतीय अंतरिक्ष आधारभूत संरचना का उपयोग करने के लिए एक स्तर का मंच प्रदान करेगा और उन्हें प्रोत्साहित करने वाली नीतियों के माध्यम से मार्गदर्शन भी करेगा। आप समझ गए होंगे।
दोस्तों, आपको कहीं भी कोई भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपको सभी डाउट क्लियर जरूर किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई ने जदू होल्डिंग्स एलएलसी के द्वारा जियो प्लेटफॉर्म्स में कितनी प्रतिशत हिस्सेदारी के अधिग्रहण को मंजूरी दे दी है, जो कि 9.99% की हिस्सेदारी को हिस्सेदारी के अधिग्रहण की मंजूरी दे दी है। आपको बता दें, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग सीसीआई ने जदू होल्डिंग्स एलएलसी द्वारा जियो प्लेटफॉर्म्स में 9.99% हिस्सेदारी के अधिग्रहण की मंजूरी दे दी है। जदू फेसबुक की एक अप्रत्यक्ष रूप से पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी है और यह संयुक्त राष्ट्र अमेरिका में डेलावेयर राज्य के कानूनों के तहत मार्च 2020 में गठित एक नई निगमित कंपनी है और Jio platforms Reliance India limited की सहायक कंपनी है। आप इसको ध्यान रखिएगा, एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, उधमपुर में देविका नदी पर देविका पुल और जम्मू कश्मीर के डोडा जिले में पुड़ेजा पुल का उद्घाटन किसने किया? जो कि पुड़ेजा पुल का उद्घाटन किया गया है डॉक्टर जितेंद्र सिंह जी के द्वारा। Option number B right answer होगा। आपको फुल डिटेल में बता दें, डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने 24 जून 2020 को उधमपुर में देविका नदी पर देविका पुल और जम्मू कश्मीर के डोडा जिले में पुड़ेजा पुल का उद्घाटन किया। उधमपुर में देविका नदी पर बने पुल को बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन ने 15 महीने के भीतर पूरा कर लिया, जबकि पुड़ेजा पुल का निर्माण 36 महीने में किया गया था। बीआरओ ने पिछले 4 से 5 वर्षों में इस क्षेत्र में 200 से अधिक पुलों का निर्माण किया है, जिसमें बुनियादी अटल सेतु केबल ब्रिज भी शामिल है ताकि आधारभूत संरचना की बाधा को खत्म किया जा सके। आशा करते हैं आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। जम्मू कश्मीर यूटी के बारे में फुल डिटेल में बात करें, जो कि ये यूनियन टेरिटरी बना था केंद्र शासित प्रदेश 31 अक्टूबर 2019 को, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 28, लेफ्टिनेंट गवर्नर है Girish Chandra Murmu ji, high court है Jammu and Kashmir high court, chief justice है गीता मित्तल जी। आप इसको ध्यान रखिएगा, आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर आपको इस क्लास की पीडीएफ चाहिए, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिल जाएगी, आप उस लिंक से ग्रुप में ज्वाइन हो जाइए, आपको सभी पीडीएफ वहां पे प्रोवाइड कर दी जाती है। अगला प्रश्न है, न्यायमूर्ति राजेश शुक्ला ने किस राज्य के पांचवें लोकायुक्त के रूप में शपथ ली है? जो कि ये गुजरात राज्य के पांचवें लोकायुक्त के रूप में शपथ ली है न्यायमूर्ति राजेश शुक्ला जी। आपको बता दें, 23 जून 2020 को सेवानिवृत्त गुजरात उच्च न्यायालय के न्यायमूर्ति राजेश शुक्ला ने राज्य के पांचवें लोकायुक्त के रूप में शपथ ली। न्यायमूर्ति डीपी बुच के दिसंबर 2018 में समाप्त हुए 5 साल के कार्यकाल के बाद से लोकायुक्त के पद 2 साल से खाली था, जो कि गुजरात के पहले लोकायुक्त डी एच शुक्ला थे। आप इसको ध्यान रखिएगा, डी एच शुक्ला जी गुजरात के पहले लोकायुक्त थे, जिन्होंने 26 जुलाई 1988 से 25 जुलाई 1993 तक सेवा की थी।
आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। गुजरात राज्य के बारे में फुल डिटेल में बात करें, जो कि इसको राज्य का दर्जा मिला था 1 मई 1960 को। कैपिटल है गांधीनगर, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 33, गवर्नर है Acharya Devvrat ji, chief minister Vijay Rupani, Lok Sabha seats 26 और राज्यसभा सीट्स 11 है। आप इसको ध्यान रखिएगा, आपके स्टेट एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और अदर एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण तो है ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कंपनी ने आईआईटी गुवाहाटी की E N I C T अकादमी के साथ अपनी साझेदारी की घोषणा की है, जो कि ये किया गया है इंटेलीपार्ट के द्वारा। Option number C Intellipaat right answer होगा। आपको बता दें, इंटेलीपार्ट ने आईआईटी गुवाहाटी की E N I C T अकादमी के साथ साझेदारी की। यह अत्याधुनिक data, big data analytics, cloud और डेवऑप्स और फुल स्टैक वेब डेवलपमेंट जैसी प्रौद्योगिकी में पेशेवरों को प्रशिक्षित करेगा और संयुक्त रूप से प्रदान किए जाने वाले प्रमाणन कार्यक्रम उनके कैरियर को आकार देने में पेशेवरों के लिए एक मुख्य कदम के रूप में काम करेंगे। और प्रधानमंत्री मोदी ने 2016 में आईआईटी गुवाहाटी में E N I C T अकादमी का उद्घाटन किया था। आपके लिए महत्वपूर्ण है, जो कि आईआईटी गुवाहाटी में E N I C T अकादमी का उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2016 में किया था। आप इसको ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसके साथ डब्ल्यू एच ओ ने संयुक्त राष्ट्र के साथ मिलकर दुनिया भर के व्यक्तियों और समुदायों को प्रोत्साहित करने के लिए एक साझेदारी शुरू की है, जो कि ये किया गया है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति के साथ मिलकर के। Option number B right answer होगा। फुल डिटेल में बता दें आपको, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति और डब्ल्यू एच ओ ने संयुक्त राष्ट्र के साथ मिलकर दुनिया भर के व्यक्तियों और समुदायों को प्रोत्साहित करने के लिए एक साझेदारी शुरू की है। वे हैशटैग हेल्दी टुगेदर विषय का उपयोग करेंगे। तीनों साथी और ओलंपिक एथलीट्स स्वस्थ रहने के लिए और कोविड नाइन्टीन के प्रसार और प्रभाव को कम करने के लिए आवश्यक वैश्विक सहयोग का उजागर करेंगे। आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, आप इसको ध्यान रखिएगा, जो कि इसका थीम है हैशटैग हेल्दी। आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, महत्वपूर्ण है। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय है लॉजेन स्विट्जरलैंड में और इसके राष्ट्रपति हैं थॉमस बाक। स्थापना हुई थी इसकी 23 जून अठारह सौ चौरानवे को पेरिस फ्रांस में। आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगला प्रश्न है, न्यायमूर्ति अनंत मनोहर बदर ने निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किसके न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है, जो कि उन्होंने केरल के उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। Option number A right answer होगा।
आपको बता दें, न्यायमूर्ति अनंत मनोहर बदर जो पूर्व में बॉम्बे उच्च न्यायालय के न्यायाधीश थे, उन्होंने 24 जून 2020 को केरल उच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में शपथ ली और इनको मुख्य न्यायाधीश एस मणिकुमार ने न्यायमूर्ति बदर को शपथ दिलाई। न्यायमूर्ति बदर को 3 मार्च 2014 को बॉम्बे उच्च न्यायालय के लिए एक अतिरिक्त न्यायाधीश के रूप में पदोन्नत किया गया था और मार्च 2016 में इनको स्थायी भी किया गया था। आपको सभी चीज़ समझ में आ गई होंगी। केरल राज्य के बारे में फुल डिटेल में बात करें, जो कि यह राज्य का दर्जा मिला था 1 नवंबर 1956 को। कैपिटल है तिरुवनंतपुरम तिरुवनंतपुरम और नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 14। गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान जी, चीफ मिनिस्टर पिनाराई विजयन जी हैं और members of the legislative assembly 144, Lok Sabha seats 20 और राज्यसभा सीट्स 9 हैं। आप इसको ध्यान रखिएगा, आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किस राज्य के कुशीनगर एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित करने के लिए अपनी मंजूरी दे दी है? जो कि option number B Uttar Pradesh राज्य के कुशीनगर एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित करने की मंजूरी मिल गई है। आपको बता दें, केंद्रीय मंत्री केंद्रीय मंत्रिमंडल ने उत्तर प्रदेश के कुशीनगर एयरपोर्ट को अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा घोषित करने के लिए अपनी मंजूरी दे दी है। कुशीनगर बौद्ध सर्किट का मध्य बिंदु है और इसके पास लुम्बिनी, श्रावस्ती, कपिलवस्तु में तीर्थ स्थल है और 3 किलोमीटर लंबी रनवे स्ट्रिप पहले ही बन चुकी है और अब एयरबस का एक बड़ा विमान भी हवाई अड्डे पर उतर सकता है। आप इसको ध्यान रखिएगा, एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंघा और राष्ट्रीय पक्षी सारस क्रेन है। और बात करते हैं उत्तर प्रदेश राज्य के बारे में फुल डिटेल में। इसको राज्य का दर्जा मिला था 24 जनवरी 1950 को। कैपिटल है लखनऊ, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 75, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल जी, चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ जी हैं और members of the legislative assembly 403 और एक्सक्लूडिंग होते हैं वन एंग्लो इंडियन मेंबर और लोकसभा सीट्स 80 और राज्यसभा सीट्स 31 है, जो अन्य सभी राज्यों में से सबसे अधिक उत्तर प्रदेश राज्य में आपके लोकसभा सीट्स है 80 और राज्यसभा सीट्स 31 है। आप इसको ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य ने घोषणा की है कि सभी जिला स्तरीय और तालुक स्तर के अस्पतालों में बुखार क्लिनिक स्थापित किए जाएंगे? जो कि बुखार क्लिनिक स्थापित किए जा रहे हैं कर्नाटक राज्य में। Option number B right answer होगा। आपको बता दें, कर्नाटक सरकार ने घोषणा की है कि बुखार क्लिनिक सभी जिला स्तरीय और तालुक स्तर के अस्पतालों में स्थापित किए जाएंगे, जिसमें बुखार के मामलों की एक अलग क्षेत्र में जांच की जाएगी और निगम क्षेत्रों में निजी संस्थानों को बुखार क्लिनिक के रूप में भी नामित किया जाएगा। आप इसको ध्यान रखिएगा। बता दें कि राज्य के स्वास्थ्य विभाग के अनुसार अब तक कुल सकारात्मक मामलों की संख्या बढ़कर 9,721 और 150 मौतें हो चुकी हैं, जो कि काफ़ी दुखद है।
कर्नाटक राज्य के बारे में फुल डिटेल में बात करते हैं, जो कि इसको राज्य का दर्जा मिला था 1 नवंबर 1956 को एज ए मैसूर स्टेट और कैपिटल है बेंगलोर। नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 30, गवर्नर हैं Vajubhai Vala ji, chief minister B S Yediyurappa ji हैं जो कि बीजेपी से हैं। Members of the legislative assembly 224, Lok Sabha seats 28 और राज्यसभा सीट्स 12 हैं। आप इसको ध्यान रखिएगा, आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, लैपटॉप योजना 2020 के तहत केरल सरकार 30 महीनों के लिए कितने रुपए प्रति माह की आसान किस्त पर गरीब छात्रों को 15,000 रुपए के लैपटॉप प्रदान करेगी, जो कि 500 रुपये प्रति माह की आसान किस्त पर। Option number B right answer है। फुल डिटेल में बता दें, केरल सरकार राज्य में डिजिटल डिवाइस को बांटने के लिए, डिवाइड को बांटने के लिए एक आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के छात्रों के लिए लैपटॉप योजना शुरू करने जा रही है। और इस संबंध में केरल राज्य वित्तीय उद्यम के एस एफ ई और कुटुम्बश्री के बीच एक संयुक्त उद्यम की घोषणा की है। और इस योजना के तहत सरकार 30 महीनों के लिए 500 रुपये तक प्रति माह की आसान किस्त पर गरीब छात्रों को 15,000 रुपये और लैपटॉप प्रदान करेगी, जो कि दोस्तों कितने 15,000 रुपये के लैपटॉप। आप इसको ध्यान रखिएगा। बात करते हैं केरल राज्य के बारे में फुल डिटेल में। अभी हमने बात किया था, रिवाइज करते हैं, आपको अच्छे तरीके से याद हो जाएगा। जो कि इसको राज्य का दर्जा मिला था 1 नवंबर 1956 को। कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट 14, गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान जी, चीफ मिनिस्टर पिनाराई विजयन जी हैं और members of the legislative assembly 144, Lok Sabha seats 20, Rajya Sabha seats 9 हैं। आशा करते हैं आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। दोस्तों जितने भी आपकी सब क्लासेस होती हैं, सभी क्लास आपके लिए हैं। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिलने के लिए। जितनी भी मेहनत होती है सब आप लोगों के लिए होती है, तो अगर आपको क्लास अच्छी लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर आप ज़रूर करें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने देखो अपना देश वेबिनार श्रृंखला के तहत वैदिक food and spices of India पर एक वेबिनार आयोजित करेगा, जो कि ये किया जा रहा है पर्यटन मंत्रालय के द्वारा। Option number D right answer होगा। आपको बता दें, पर्यटन मंत्रालय ने देखो अपना देश वेबिनार श्रृंखला के तहत वैदिक food and spices of India पर एक वेबिनार आयोजित करेगा। वेबिनार भारत के वैदिक भोजन और मसालों के महत्व पर केंद्रित था, जो विश्व के लिए अस्पष्ट है और कभी भी आधुनिक विश्व व्यंजनों तक पहुंच नहीं पाएगा।
आपको बता दें, मिट्टी के बर्तन में खाना पकाने के लाभों पर प्रकाश डाला गया क्योंकि इन बर्तनों में तैयार भोजन प्राकृतिक स्वाद बरकरार रहता है। आप समझ गए होंगे। ध्यान रखिएगा, जितने भी क्वेश्चन मैं कराता हूँ सभी आपके लिए महत्वपूर्ण हैं, आप इसको डेली ज्वाइन जरूर करें। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस संस्थान ने एक स्वदेशी रिसीवर चिप ध्रुव विकसित किया है? Which of the following institutes has developed an indigenous receiver chip pole? दोस्तों ये है आपका आज का homework question of the day. आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर देना है। आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर जरूर देते हैं। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी हो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर जरूर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिलने के लिए। तो आज की क्लास को यहीं ओवर करते हैं। Thank you and good day.